हेलो एवरिवन आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है हमारे यूटूब चैनल अपना सफर 786 में आज हम देखने वाले हैं आपके पार्टनर की करेंट और टू फिलिंग्स क्या है आपके लिए यहां जो हमारा फास्ट काड आया है वो है तो अफ्सोर्स नेस्ट काड आया है 5-0 नेस्ट है जय्जमेंट नेच्सक्त काड आया है पेज फिलिंट नेस्ट है तु फिलिंट और इंड टन अफ्सोर्स यहां पर 10 और जो साइन है वो है कुम झून तो अप्येस जैमनिय लिब्रा मेज सिंग धनू एरिजलियो सेजिटेरियस ओके वीवर्स ये आपके साइन या फिर आपके पार्टनर के साइन हो सकते हैं और यहाँ पर जो नमबर इंपोर्टन्ट है वो है 7 नमबर, 8 नमबर, and 1 नमबर ये आपकी बर्ट डेट्स हो सकती हैं, बर्टमंद हो सकते हैं या फिर आपके पार्टनर के भी हो सकते हैं और कहीं न कहीं ये आपके लिए लगी भी हो सकते हैं और यहाँ पर टू नमबर भी ऐसा लगता है लगी हो सकता है आपके लिए इन कार्ट्स को देखकर ऐसा लगता है मुझे की आपके से बहुत सारे ऐसे लोग हैं जणोंने अपनी लाइफ में बहुत दुक्षेये हैं बहुत दर्द सहे हैं आपकी लाइफ में ऐसा बहुत कुछ हुआ है जिसने आपको बहुत besStrong बना दिया है आपने अपने अपनी लाइफ में जो कुछ भी सहा है उसको सह सह कर आप इतने स्ट्रॉंग हो गए हैं कि आपने लाइफ को जीने का तरीका सीख लिआ है अब आपने समज लिया है कि हैपिनिस को किस तरह से अपने जीवन में लाआ जाता है और किस तरह से अकेले जीवन जिया जा सकता है हमें किसी की हेल्प की जरूरत नहीं है हम खुद ही अपने लिए काफी है ऐसा यहां लग रहा है आपने से बहुत से लोग ऐसे हैं जो इस तरह की फीलिंग्स रखते हैं और लाइफ में आपने अकेले जीने का जो मौल मंतर पाया है ऐसा लगता है वो आपके काफी काम आ रहा है और ऐसा लगता है अब आपने खुद को ब्रोटेक्ट करना शुरू कर दिया है और लोगों से बचने का तरीका सीख लिया है लोग आप पह ब्लेम करते होंगे लोग आपको ताने देते होंगे आपसे लड़ाई जगड़े करते होंगे या आपको नीचा दिखाने की कोशिश करते होंगे या फिर आपकी कमजोरियों का फायदा उठाने की कोशिश करते होंगे शुरू शुरू में आप ये चीज समझते नहीं थे बट आप तीरे तीरे आप में maturity आ गई है और यह सारी चीज़े आप समझने लग गए है यहां ऐसा लगता है और आपका बहुत फायदा उठाया गया है पास्ट में ऐसा लग रहा है आपके साथ cheating की गई है धोका किया गया है आपकी आँखों पे जैसे की पटी सी बांदी गई थी ऐसा लगता है ल लोग दूसरों को नीचा दिखाने के लिए क्या कुछ कर सकते हैं कितने हद तक जा सकते हैं ऐसा यहां लगता है बट अब आपकी जीवन में ऐसा लगता है आपने abundance को attract करना शुरू कर दिया है और जो भी आपने prayers की थी वह आपकी prayers ऐसा लगता है कि सुनी जा रही है और अ ऐसा भी लगता है कि God ने आपकी prayers सुन ली हैं यहां judgment का card आया है आपके साथ जो कुछ भी नाइंसाफी past में हुई थी two of source की energy में थे आप five of source की energy में किसी person ने रहकर आपको बहुत बुरी तरह से cheat किया था बट यहां judgment का card आ गया है अब आपके साथ judgment होने जा रहा है ऐसा लगता है जिस person ने भी आपके साथ यह सारी है चीज़े की होंगी उसको उसका कर्मा मिलने जा रहा है और आपके साथ judgment होने जा रहा है अगर past में आप थोड़ा सा बच्पना था जिसकी वज़ा से आप चीजों को उस तरह नहीं देख पाते थे जिस तरह लोग आपके साथ cheating करते थे उनका behavior आपके साथ रहता था आपको ऐसा लगता था कि सारे ही लोग आपकी तरह अच्छे हैं और आप हर इंसान को ही अपने जैसा अच्छा समझ लिया करते थे तो अब ऐसा लगता है कि आपकी आँखों पे से वो पट्टी भी हट गई है अब आप लोगों को उ आपके साथ ऐसा ही behavior रखा है ऐसा लग रहा है और आपको वो छोड़कर चले गए हैं आप उनका wait कर रहे हैं ऐसा लगता है two of wands के card को देखकर कि कोई है आपकी life में जिसका wait कर रहे हैं उसके आने का wait कर रहे हैं और उस इंसान ने आपको बहुत जादा बुरी तरह से जख रहने लगता है यहाँ पर 10 of source के card को देखकर ऐसा लगता है कि आपके जीवन में इतना दुख है कि मैं बताते हुए भी मुझे ऐसा लग रहा है कि जैसे कि मैं बहुत emotional हो रही हूँ तो आपकी condition तो मैं समझ पा रही हूँ कि आपकी इस वक्त condition कैसी होगी जिस person की भी energy निक को अपनी सारी wishes बताई थी वो सारी wishes ऐसा लगता है कि अब पूरी होने जा रही है एक्चुली ऐसा लगता है और जिस ने भी आपके साथ कुछ गलत किया था ऐसा लगता है कि उसको भी चीज़े realize होने वाली हैं और इन future वो आपसे apologize करेंगे आपसे माफी मांगेंगे और ऐ इस person के लिए भी आप इस वीडियो को देख रहे हैं ये उनकी energy भी हो सकती है ऐसा लगता है और अगर ये energy आपकी है तो ऐसा लगता है कि आपके जीवन में जो person भी past में रहे हैं उन्हें आपसे प्यार नहीं था ऐसा लगता है सिर्फ वो time pass कर रहे थे आपको cheat कर रहे थे दोखा दे रहे थे यहां तो ऐसा ही लगता है अब आप समझी सकते हैं जो इनसान आपको धोका दे कर चला गया है चीट करके चला गया है वो इनसान आपको क्यों याद करेगा वो तो अपने past को कभी भी याद नहीं करेगा क्योंकि वो तो अपने जीवन में आगे बढ़ रहा होगा क्योंकि उसने आपके साथ जो कुछ करना था कर लिया है वो अपने मकसद में कामयाव हो गया है और ऐसा लगता है कि ये जो भी परसन जिसके लिए भी आप इस वीडियो को देख रहे हैं वो आपको याद नहीं करते हैं और कभी अगर आपकी याद भी आती होगी तो ऐसा लगता है कि वो अपने बढ़ते कदमों को रोक लेते हैं ये सोचकर कि आपके दिल में जो भी जखम उन्होंने दिये हैं वो शायद आप भूले नहीं है और उन्हें कभी माफ नहीं करेंगे इस वज़जा से भी ये परसन शायद आपकी लाइव में वाबस लौट कर नहीं आना चाहता है जादा सोचता नहीं है ओके वीवर्स तो यहां पर तो मुझे इन कार्स को देखकर ऐसा ही लग रहा है ये जिस परसन की भी एनरजी आई है वो आपको मिस्स नहीं करता याद नहीं करता ओके वीवर्स तो ये थी आपकी रिडिंग आई होगी कुछ तो रेजोनेट की होगी हमारे जिन वीवर्स के साथ भी ये रिडिंग मैच करती है उनसे रेजोनेट की है वो मुझे कॉमन करके जरूर बताएं कि ये एनरजी किसकी है किसकी लाइफ में ऐसा कुछ हो चुका है और ऐसा लगता है इन कार्स को देखकर भी आपने खुद को स ख्याल रखें बाबाई